namaste, आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं, देखते हैं आपकी लाइफ में क्या मिसिंग है, ठीक है। तो आपको अपनी बर्थ डेट यहाँ पर सिलेक्ट करना है, ठीक है। जिनकी है बर्थ डेट यहाँ पर वन नंबर से लेकर सिक्सटीन तक, वो देखेंगे PILE1, और जिनकी बर्थ डेट है सेवनटीन से लेकर थर्टी वन तक, वो देखेंगे PILE2। Okay, आपके लाइफ में क्या मिसिंग है, इस टॉपिक पर आज हम रीडिंग करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं PILE1। जिन्होंने भी सिलेक्ट किया है PILE1, कोशिश करते हैं जानने की आपके लाइफ में क्या मिसिंग है। ये जनरल रीडिंग है, सो हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट तो नहीं हो सकता, लेकिन कोशिश करते हैं हम जानने की। जिन्होंने PILE1 select किया है, सबसे पहले तो यहाँ पर है नाइन ऑफ वॉन्ड्स। ऐसा कोई इंसान जो बार बार आपको परेशान कर रहा है, मे बी टॉर्चर कर रहा है, ठीक है, तो आपको उस इंसान को प्यार से समझाने की ज़रूरत है, ना कि गुस्सा करके। गुस्सा करोगे और ज़्यादा परेशानी हो सकती है। देखो, हर किसी के थॉट्स अलग हैं, वो इंसान नहीं समझ पाता है। आप उस इंसान के लिए कोई गलत नहीं कर रहे हो, लेकिन हाँ, वो इंसान तो गलत ही समझता है आपको, ठीक है। तो ये पता नहीं कितनों के साथ रेजोनेट होगा, लेकिन यहाँ पर ऐसा आया है कि आपको मे बी आजकल उस इंसान के ऊपर गुस्सा भी आ रहा है, लेकिन आपको गुस्सा करके कुछ चीज़ें ठीक नहीं हो सकती, आपको प्यार से हैंडल करना पड़ेगा, ठीक है। और गुस्सा करोगे तो झगड़े हो सकते हैं, ठीक है। या हो सकता है कि आजकल आपके पड़ोसी के साथ या माँ-बाप के साथ घर में, परिवार में कहीं झगड़े चल रहे हैं, तो आपको इसके बारे में सोचना चाहिए कि ये झगड़े क्यों हो रहे हैं, कैसे हो रहे हैं, किस वजह से हो रहे हैं, ठीक है। कोशिश करो जानने की, और ऐसा नहीं होना चाहिए आगे से, इसके लिए कोशिश करो आप, ठीक है। जस्टिस मिलना चाहिए लेकिन नहीं मिल रहा है आपको। आप किसी चीज़ के लिए जस्टिस मांग रहे हो, आप बैलेंस चाहते हो, आप खुद को स्टक फील कर रहे हो, आप उसमें से फ्री होना चाहते हो, आप जस्टिस पाना चाहते हो अपनी लाइफ में। दिल टूटा है आपका, यहाँ पर बहुत लोग ऐसे हैं जिनका दिल टूटा है। मे भी ऐसा कुछ हो सकता है कि किसी के साथ झगड़े हुए हैं, अब वो आपका पार्टनर भी हो सकता है, क्योंकि दिल पर वार है, सीधे दिल टूटा है और आप उस इंसान से बाहर नहीं निकल पा रहे हो, अपने आप को फ्री नहीं कर पा रहे हो उससे अभी तक, ठीक है। आपके दिल पर बहुत ज़्यादा घाव लगे हैं, और मे बी वही इंसान के साथ आप कुछ चीज़ों को क्लियर करना चाहते हो, कुछ बातों को क्लियर करना चाहते हो, आप खुद के लिए जस्टिस चाहते हो लेकिन जस्टिस नहीं मिल रहा है। लेकिन अगर आप सच्चे हो तो ये जस्टिस आपको मिलकर रहेगा, तो चिंता करने की ज़्यादा ज़रूरत है ही नहीं, जस्टिस आपको ज़रूर मिलेगा, ठीक है। और क्या है, आपके लाइफ में प्यार की कमी मुझे दिख रही है। आप बहुत प्यारे इंसान हो लेकिन आपको प्यार नहीं मिल रहा है। आप जिस प्यार के हकदार हो वो प्यार अभी तक आपको नहीं मिला है, ठीक है। आपने किसी से बहुत प्यार किया है, देखो यहाँ बॉटम में है सिक्स ऑफ सोर्ड्स। आपने किसी से बहुत प्यार किया है लेकिन वो इंसान आपसे बहुत डिस्टेंस में चला गया है, उसने मे बी आपसे झगड़े कर दिए, आपको धोखा दे दिया, आपको आपका दिल तोड़ दिया और प्यार की कमी मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है। आप बहुत इमोशनल पर्सन हो, खुद को बैलेंस करना चाहिए आपको। अगर आप खुद को बैलेंस करते हो तो बहुत चीज़ें हल हो सकती है। खुद को बैलेंस करना आपके लिए अभी ज़रूरी हो गया है। और सिक्स ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी बता रही है कि हो सकता है या तो आप लॉन्ग डिस्टेंस में हो दोनों, या बहुत ज़्यादा डिस्टेंस आप दोनों में आ चुका है, झगड़े बहुत हुए हैं, दिल टूटा है, परेशानी हो गई है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं जो प्यार में धोखा खाए हैं। देखो आपने तो बहुत सपने सजा के रखे थे उस इंसान के लिए, ठीक है। आपने तो बहुत कुछ आ, ऐसा डिसाइड किया था कि आपकी शादी होगी, आपकी एंगेजमेंट होगी, जो कुछ भी आपने सपने सजाए थे। और जो relationship में नहीं है उनके लिए मैं बता दूं कि आप लाइफ में बहुत कुछ अचीव करना चाहते हो, ठीक है। सपने बहुत बड़े बड़े हैं लेकिन आप मेहनत नहीं कर रहे हो उसके लिए, आपकी मेहनत कम पड़ रही है। अगर सपने देख रहे हो तो उन सपनों का पीछा करो, उन सपनों के लिए मेहनत भी उतनी ही ज़रूरी है। सिर्फ सपने देखने से सपने पूरे नहीं हो सकते, तो मेहनत, एक्शन तो आपको लेना पड़ेगा। ये जो सपने देख रखे हैं ना, उनको पूरा करना है तो मेहनत भी उतनी ही ज़रूरी है आपके लिए। ये मिसिंग है, एक्शन नहीं ले रहे हो आप। देखो आप ऐसे इंसान हो जो खुद के दम पर बहुत आगे जाना चाहते हो, रिच बनना चाहते हो, और अगर पैसा कमाना है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी ना। ऐसे तो नहीं हो सकता कि आप सोचे सोचे पैसा कमा जाओ, ठीक है। और आप में से कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको ऐसा लगता है कि पैसा कमाना बहुत मुश्किल है। मतलब आपके सपने बहुत बड़े बड़े हैं लेकिन आपने एक बिलीफ सिस्टम बना लिया है कि पैसा कमाना बहुत मुश्किल है। तो आपका ये जो थॉट्स है, आपका ये जो थॉट्स प्रोसेस है, इसको चेंज करना होगा। पैसा कमाना मुश्किल नहीं है, आसान है। आप अपने सबकॉन्शियस माइंड में ये फिट कर दो। आप निगेटिव चीज़ें भर रहे हो सबकॉन्शियस माइंड में कि पैसा कमाना मुश्किल है। पैसा कमाना चाहते हो, रिच बनना चाहते हो, लेकिन बिलीफ सिस्टम कुछ अलग ही बना के रखा है कि पैसा कमाना तो बहुत मुश्किल है।
ठीक है। तो ये आपकी जो सोच है इसको चेंज करना पड़ेगा आपको। अफर्मेशन करो कि पैसा कमाना आसान है, आप पैसा कमा रहे हो। मुझे ऐसा लगता है कि आप बहुत हैप्पीनेस चाहते हो, बहुत खुशियाँ चाहते हो अपनी ज़िंदगी में, लेकिन वो हैप्पीनेस कहीं मिसिंग है आपकी ज़िंदगी में। और कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आप कहना कुछ बहुत चाहते हो, ठीक है, लेकिन आप कह नहीं पाते हो। आपके थ्रोट चक्र में प्रॉब्लम हो सकता है, दिल में बहुत कुछ है लेकिन सामने वाले से जाहिर नहीं कर सकते, ऐसा भी प्रॉब्लम कुछ लोगों के लिए यहाँ पर है। ये जो आपका कम्युनिकेशन स्किल है इसको आपको सुधारना होगा। दिल की बात सामने वाले के दिल तक पहुँचाने के लिए आपको अपने कम्युनिकेशन स्किल को सुधारना होगा, ठीक है। बहुत लोग ऐसे हैं जो दिल की बातें दिल में ही रखते हो, कह नहीं पाते हो, ठीक है। तकलीफ़ आपको होगी, दूसरों को नहीं होगी, आपको खुद को तकलीफ़ होगी उससे। जो कुछ भी है दिल में उसे कहना भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये बात भी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। फाइनेंशियल इश्यू आपके लाइफ में हो सकते हैं और पैसा कमाने के लिए आपको एक्शन लेना पड़ेगा और जो थॉट्स है आपके कि आप पैसे नहीं कमा सकते उसको निकालना होगा। पैसा कमाना बहुत आसान है। यहाँ पर फोर ऑफ कप्स, आपको हमेशा ऐसा लगता है कि आप कहीं भी जाओगे तो लोग आपको रिजेक्ट कर देंगे, लोग आपको स्वीकार नहीं करेंगे। ये तो गलत है, खुद के ऊपर ही विश्वास नहीं है फिर तो आपका। और जब तक आप खुद के ऊपर विश्वास नहीं करोगे तो लोग आपके ऊपर कैसा विश्वास करेंगे, कैसे करेंगे बोलो। सबसे पहले तो अपने आप के ऊपर विश्वास रखो, ओके। देखो हिम्मत की कमी, कॉन्फिडेंस की कमी यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। अगर आप अपने अंदर हिम्मत नहीं भरोगे तो आगे कैसे बढ़ोगे? आपको तो बहुत आगे जाना है, आपके तो सपने कितने बड़े-बड़े हैं और अगर उन सपनों को हासिल करना है, लोगों से कम्युनिकेट करना है और इन सब के लिए आपको हिम्मत से काम लेना पड़ेगा। हिम्मत हार के कुछ भी आप हासिल नहीं कर सकते। The hierophant, आपको मुझे ऐसा लगता है कि आप में इतनी ज़्यादा काबिलियत है कि आप दूसरों को गाइडेंस कर सकते हो। आप में से कुछ लोग टीचर हो सकते हो, ठीक है, टीचर हो सकते हो या आपका सपना है टीचर बनना या स्पीकर बनना, मोटिवेशनल स्पीकर बनना चाहते हो आप में से कुछ लोग। देखो मोटिवेशनल स्पीकर बनना है तो आपको लिए क्या ज़रूरी है? बात करना ज़रूरी है, बोलना ज़रूरी है और वही आप नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो द हायरोफेंट की एनर्जी बता रही है कि एक तो आप बहुत ज़्यादा द्विधा परिस्थिति में रहते हो, ठीक है, कंटिन्यू दो दो थॉट्स आपके दिमाग में चलते रहते हैं, घूमते रहते हैं, आप किसी एक डिसीजन पर कायम नहीं रह पाते हो। सबसे पहले तो इस पर काम करो कि नहीं सोचना है, बार बार अपने डिसीजन चेंज नहीं करना है, किसी एक डिसीजन पर कायम रहो और फिर उसके ऊपर ही काम करना शुरू कर दो, तो आप अपनी मंजिल तक पहुंचोगे। अगर बार बार आप अपने डिसीजन चेंज करोगे तो कैसे आप अपनी मंजिल तक पहुंचोगे, ठीक है। ये भी बहुत ज़रूरी है आपके लिए, ये भी मिसिंग है आपके लाइफ में। देखो कितना परेशान हो जाते हो, रात को सोते नहीं हो, एनजाइटी फील करते हो। कुछ लोग ऐसे लग रहे हैं जो डिप्रेशन में चले गए हैं, आपने खुद को ही बहुत तकलीफ़ देना शुरू कर दिया है।
मतलब लाइफ में कुछ चीज़ें अच्छी नहीं हो रही है, इसका इल्ज़ाम आप खुद पर क्यों फोड़ रहे हो? आपकी मेहनत कम पड़ रही है, आपका विश्वास कम पड़ रहा है खुद के ऊपर। देखो, आजकल तो किसी के साथ झगड़े भी बहुत चल रहे हैं, हो सकता है अपने परिवार में ही किसी के साथ आपकी नहीं बनती है। सबसे पहले तो आपको ज़रूरी है, जो कोई भी इंसान आपको ब्लेम करते हैं या आपके साथ झगड़े करते हैं उनको समझाओ, ठीक है, कि तुम तुम्हारा भी टाइम ख़राब कर रहे हो, तुम मेरा भी टाइम ख़राब कर रहे हो। झगड़े करके इसमें से कुछ भी नहीं होने वाला, कुछ भी नहीं। अगर हम अपने लाइफ में फोकस करेंगे, अपने काम पर फोकस करेंगे तो हम कुछ कमा भी लेंगे, हम जो अपने सपने हैं उनको पूरा भी करेंगे। लेकिन बेवजह के झगड़े करके, उसमें टाइम बर्बाद करके कुछ हासिल होगा नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा। और आपके लाइफ में कुछ ऐसे भी लोग हैं जो आपका बुरा चाहते हैं, शायद आपको पता भी नहीं है, अनजान लोग हैं <clears throat> सॉरी, कुछ अनजान लोग हैं जो आपके बारे में गलत सलत सोचते हैं, बुरा बोलते हैं, आपके पीठ पीठ पीछे बुराई करते हैं। तो अगर आपको ऐसा पता है तो या तो आप बहुत ज़्यादा टेंशन ले रहे हो, ठीक है, खुद को अलर्ट तो रखना है, ऐसे लोगों से अपने आप को बचा कर रखना है, लेकिन टेंशन नहीं लेना चाहिए। दी सन, हैप्पीनेस की कमी है, बार बार झगड़े, नाराज़गी, परेशानी, यही सब कुछ चल रहा है। हैप्पीनेस की कमी मुझे आपके लाइफ में दिख रही है, हैप्पीनेस मिसिंग है। देखो जजमेंट है यहाँ पर, आपका जो इंट्यूशन पावर है वो भी ज़बरदस्त है, ठीक है। कभी-कभी तो आपको समझ में आता है कि क्या होगा क्या नहीं होगा, ठीक है, लेकिन डर बहुत ज़्यादा है। अगर आप अपनी हिम्मत नहीं हारोगे, डट कर सामना करोगे हर चीज़ का, ठीक है, तो बहुत आगे आप जा सकते हो। पहले तो आप में कम्युनिकेशन स्किल आपको सुधारना है, ठीक है। दूसरी बात, आपको अपना कॉन्फिडेंस बिल्कुल हर हाल में नहीं खोना है। कॉन्फिडेंस ही आपके सक्सेस की की है, हमेशा आपको ये याद रखना है। और आप में से कुछ लोग बहुत आगे तक जाने वाले हो, रिच बनने वाले हो, और पैसा कमाना आसान है, ये अपने आप को समझाओ। पैसा कमाना मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है, बहुत आसान है, बहुत तरीके हैं पैसे कमाने के, और वो भी अच्छे तरीके, ठीक है। कोई गलत तरीका अपना के आपको पैसा नहीं कमाना है, अच्छे तरीके से आप पैसे कमा सकते हैं और बहुत तरीके हैं पैसे कमाने के, और आप वो कर सकते हो। ये विश्वास जब आपके अंदर होगा तो सारे प्रॉब्लम अपने आप सॉल्व होते जाएंगे। डरने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। डर डर के जियोगे तो फिर कैसे होगा।
गुड क्वालिटीज़, आप में बहुत सारी गुड क्वालिटीज़ हैं। आप एक अच्छे और सच्चे इंसान हो। और देखो, ज़िंदगी में बहुत ज़्यादातर अच्छे और सच्चे लोगों को ही बहुत ज़्यादा परीक्षाएँ देने पड़ती है, उनको बहुत स्ट्रगल होता है, बहुत संघर्ष उनको देखना पड़ता है, लेकिन जीत आखिरी में उन्हीं की होती है। तो आपको कभी भी मन में ये शक नहीं पैदा करना है कि आप सक्सेस नहीं हो सकते। मे बी आप में से कुछ लोग ऐसे हैं कि आपके अंदर बहुत अच्छी अच्छी क्वालिटीज़ हैं, लेकिन फिर भी खुद पर, लेकिन फिर भी खुद के ऊपर विश्वास नहीं है। आपने एक धारणाएँ बना के रखी है कि आपके लाइफ में कुछ अच्छा हो ही नहीं सकता। ऐसे नहीं है, आप बहुत सक्सेसफुल होने वाले हो, क्योंकि ये आपका टैलेंट है कि आपको बहुत आगे तक ले जाएगा। आप में जो गुड क्वालिटीज़ है, चाहे वो इंसानियत हो, चाहे वो जो ईमानदारी से आप काम करते हो, यही आपके गुण आपको बहुत आगे तक लेकर जाने वाले हैं। लेकिन विश्वास तो रखना ही होगा, ठीक है। आप जन्मजात अच्छे इंसान हो, ठीक है। मतलब आपने आज तक, मुझे नहीं लगता कभी किसी का बुरा किया होगा, और अगर किसी ने आपके साथ बुरा किया है तो आपको ज़रूरत है उस इंसान को माफ़ करने की, फॉरगिवनेस, माफ़ करने की ज़रूरत है। ईमानदारी से जो कुछ भी आपने सीखा है उसी के आगे, उसी के अनुभव के आधार पर अब आपको आगे बढ़ना है। आप में विजडम बहुत ज़्यादा है। विश्वास रखो सुप्रीम लॉर्ड, उस सुप्रीम पावर पर विश्वास रखो, यही आपके लिए अब सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। सेल्फ कंट्रोल, अपने आप के ऊपर कंट्रोल होना चाहिए और विश्वास होना चाहिए डिवाइन पावर पर, सुप्रीम पावर पर। बहुत सैक्रिफाइस करते आए हो ना, बहुत ज़्यादा। कभी भी, मैंने पहले ही बोला कि आप कभी भी किसी का बुरा कर ही नहीं सकते। आपने हमेशा दूसरों के लिए कॉम्प्रोमाइज़ किया, सैक्रिफाइस किया, या अपने घर वालों के साथ हमेशा आपने खुद के बारे में नहीं ज़्यादा सोचा, दूसरों के बारे में सोचा। सैक्रिफाइस ही करते रहोगे तो खुद के लिए कब जियोगे? खुद के बारे में सोचने का वक्त आ गया है। यहाँ पर बहुत ऐसे लोग हैं जो हमेशा सैक्रिफाइस करते आए हैं और अब वक्त आया है खुद के लिए कुछ करने का, खुद के लिए कुछ सोचने का। अपने डर से बाहर निकलो, ओवरकमिंग फियर। आपके मन में कोई अनजान से डर है, मे बी कभी-कभी तो आपको पता भी नहीं लगता कि आप डरते किस बात को हो, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन जो भी डर है, ठीक है, जो भी आपके मन में डर है, उस डर से अपने आप को बाहर निकालना होगा। निडर होकर जीना होगा आपको। ये कमी है, ये मिसिंग है, ये जो ढाढ़स के साथ आपको जीना है, डर डर के नहीं जीना है, निडरता मिसिंग है, ठीक है।
मेडिटेशन ब्रिंग्स आंसर्स। आप में से कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनको अब बहुत ज़्यादा मेडिटेशन की आवश्यकता है। अगर आप इस डर से बाहर निकालना चाहते हो तो खुद को शांत रखना ज़रूरी है, मेडिटेशन करना ज़रूरी है। वापस वही मैसेज आया है, यहाँ पर भी आपको वही बताया जा रहा है कि आपको फॉरगिवनेस की ज़रूरत है और यहाँ पर भी एंजल आपको वही बता रहे कि जिसने भी आपके साथ गलत किया उनको माफ़ कर दो। माफ़ करने से आप छोटे नहीं हो जाओगे, आप बहुत बड़े बन जाओगे। उन लोगों को माफ़ करने की आवश्यकता है जिसने आपके साथ गलत किया, जिसने आपने जिसने आपके भोलेपन का, आपके अच्छाई का फ़ायदा उठाया और आपके साथ गलत किया, ऐसे लोगों को अब माफ़ करने की आवश्यकता है। सब कुछ पॉजिटिव सोचोगे। देखो, आपकी सोच ही बहुत ज़्यादा निर्भर करती है कि आप लाइफ में क्या बनने वाले हो और आपके लाइफ में क्या कुछ होने वाला है। आप पॉजिटिव सोचो तो सब कुछ पॉजिटिव होगा और पॉजिटिविटी आएगी, ज़रूर आएगी। आपके लिए है समर्पण और माध्यम। आप मेरे कार्य का माध्यम हो, मैं आपको मेरे कार्य का माध्यम बनाता हूँ। साईं बाबा आपको अपने कार्य का माध्यम बनाना चाहते हैं। मैंने पहले ही बोला, आप में गुड क्वालिटीज़ है, आप बहुत अच्छे और सच्चे इंसान हो, जैसे कि आप लोगों का भला करने के लिए आए हो। भगवान आपके थ्रू लोगों का भला करते हैं, ठीक है, आपके माध्यम से वो कार्य करते हैं। समर्पण है यहाँ पर, अपने मालिक एवं गुरु के प्रति अनुग्रहपूर्वक समर्पण कीजिए और उन्हें वर्तमान स्थिति से सामना करने दीजिए। भगवान को बोलो कि भगवान आप जो करोगे वही सही, अब आपके ऊपर मैं छोड़ रही हूँ या छोड़ रहा हूँ। डिवाइन को सरेंडर करना बहुत सबसे बेस्ट उपाय है, ठीक है। You are very close, आप अपने गोल के बहुत क्लोज हो, हिम्मत नहीं हारनी है आपको, हर हाल में आप जीतोगे, बहुत आगे जाओगे। द एनर्जी, देखो आपको अपने जो आपका विजन है उसको होल्ड करके रखना है, गिव अप आपको नहीं करना है। और the energy is gaining momentum. आप सब कुछ हासिल करोगे जो आप चाहते हो, ठीक है। और आप अपने विजन से अपने आप को नहीं हटाना है, आप अपने गोल को बहुत जल्द अचीव करने वाले हो, ठीक है। लेकिन अपने अंदर जो कुछ मैंने बताया वो चेंजेस आपको लाने की आवश्यकता है, वो सारी चीज़ें लेकर आओ जो आपके लाइफ में मिसिंग है, ठीक है। था पाइल नंबर वन, अगर आपके साथ रेजोनेट करता है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। पाइल नंबर टू, क्या मिसिंग है आपके लाइफ में, जानने की कोशिश करते हैं हम, ठीक है।
आपके लाइफ में क्या मिसिंग है? मेरे जो व्यूवर्स हैं उनके लाइफ में क्या मिसिंग है? कोशिश करते हैं जानने की। झगड़े बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं। झगड़े हो रहे हैं क्या किसके साथ? या तो घर में नहीं बन रही है, किसका इंतज़ार कर रहे हो आप? या तो किसी अपॉर्चुनिटी का इंतज़ार कर रहे हो या किसी इंसान का इंतज़ार कर रहे हो। देखो, अपॉर्चुनिटी खुद चलकर नहीं आती, हमें खुद अपॉर्चुनिटी की तरफ बढ़ना पड़ता है। ये हमेशा आपको याद रखना है। कोई चीज़ खुद होकर आपके पास नहीं आएगी, आपको खुद जाना होगा उस चीज़ को पाने के लिए, आपको खुद मेहनत करनी होगी। अगर इंतज़ार करते रहोगे तो फिर ऐसे कैसे चलेगा? तो जो एक्शन होनी चाहिए, जो मेहनत होनी चाहिए, वो मुझे कहीं ना कहीं आपके लाइफ में मिसिंग लग रहा है। इंतज़ार करने से कुछ नहीं होगा, आपको खुद जो लाइफ में अचीव करना चाहते हो उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी, उसकी तरफ बढ़ना पड़ेगा। राशि है Aries, Leo, Sagittarius. The world, आपके बहुत बड़े बड़े सपने हैं। मे बी आप में से कुछ लोग आउट ऑफ कंट्री जाना चाहते हो, आपका सपना है कहीं और सेटल होना, आपका सपना है पूरी दुनिया घूमना, ठीक है। और अगर आप ये सब कुछ अपनी विश कंप्लीट करना चाहते हो तो उसके लिए उतना ही ज़्यादा मेहनत आपको करनी पड़ेगी, ठीक है। दी वर्ल्ड की, दी वर्ल्ड का कार्ड ये बता रहा है कि आप चाहते तो हो बहुत सारी खुशियाँ, लेकिन कभी-कभी आपको ऐसा भी लगता है कि नहीं होगा, ठीक है कोशिश करेंगे, देखेंगे। ये जो देखेंगे वाली जो बात है इसको तो निकालो अपने लाइफ से। देखेंगे नहीं, करेंगे, अभी करेंगे, ठीक है। बड़े सपने हो सकते हैं, दुनिया घूमने के सपने हो सकते हैं। दी वर्ल्ड की एनर्जी ये भी बता रही है कि आपके लाइफ में कार्मिक साइकिल कंप्लीट हो चुकी है और एक नेक्स्ट साइकिल स्टार्ट होने वाली है। अब सब कुछ चेंज हो जाएगा, ठीक है। वक्त बदलने वाला है, लेकिन अपने आप को तैयार रखो। लेजीनेस सबसे पहले आपको अपने लाइफ से निकाल देना है। स्फूर्ति लेकर आनी है काम के प्रति। प्यार की कमी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपके ज़िंदगी में प्यार मिसिंग है। मे बी आप ऐसे इंसान हो जिन्होंने बहुत, मतलब हर किसी के लिए बहुत आपके दिल में अच्छे ख्याल थे, आपने हर किसी से बहुत प्यार से, मतलब आप बहुत प्यार से रहते हो, लेकिन लोग आपके साथ वैसा व्यवहार नहीं करते हैं। अगर आप किसी रिलेशन में हो तो आप उस इंसान से प्यार चाहते हो जो नहीं मिल रहा है। अगर आप किसी relationship में नहीं हो तो आप चाहते हो कि relationship में आप आ जाए, आपको कोई ऐसा इंसान मिले जो आपसे बहुत प्यार करे। हाँ, ये प्यार मिसिंग मुझे दिखाई दे रहा है। लेकिन आपका जो नेचर है बहुत अच्छा है, आप अच्छे इंसान हो, ठीक है।
मेहनत की कमी, मैंने पहले बोला कि आप इंतज़ार करते मत बैठो, आप खुद मेहनत करो। लेजीनेस की बहुत ज़्यादा यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि आप आलसी बहुत हो। आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो आलसी हैं और आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जिनको लगता है कि मेहनत करके भी ये होगा ही नहीं। ऐसे निगेटिव थॉट्स आपने अपने माइंड में सेट कर दिए हैं। पॉजिटिविटी मिसिंग है आपके लाइफ में। ऊपर से आप मेहनत करने के लिए तैयार नहीं हो। अब हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट तो नहीं हो सकता, लेकिन यहाँ पर बहुत ऐसे लोग हैं जो हासिल तो बहुत कुछ करना चाहते हो लेकिन मेहनत करने का वक्त आता है तो पीछे हट जाते हो। आप मेहनत करने के लिए तैयार नहीं हो, ऐसे कैसे चलेगा। राशि कौन सी है? एरीज, लियो, सैजिटेरियस है, टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी है। The hierophant है यहाँ पर। गाइडेंस की कोई अगर गाइडेंस करे ना आपको ठीक तरह से तो आप ऐसे इंसान हो जो बहुत आगे तक जा सकते हो, लेकिन आपको कोई समझाने वाला शायद नहीं है, या आपको कोई गुरु, आपके लाइफ में एक गुरु की आवश्यकता है। जो गुरु जो उपदेश करता है, जो आपको समझाता है, वो यहाँ पर मिसिंग मुझे लगा दिखाई दे रहा है। तो जो कुछ भी आप लाइफ में अचीव करना चाहते हो और उसमें जो एक्सपर्ट है, ठीक है, तो आपको उस इंसान के सानिध्य में जाना होगा। उस इंसान से आपको गाइडेंस लेने की आवश्यकता है। सही दिशा में सही एक्शन लेते हो तो आप बहुत आगे तक जाने वाले हो। आप बहुत स्पिरिचुअल इंसान हो, अच्छे इंसान हो। मुझे ऐसा लगता है कि देखो जस्टिस की कमी है आपके लाइफ में। किंग ऑफ वॉन्ड्स, आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने आप को खूबसूरत नहीं मानते हो। फाइनेंशियल इशू भी हो सकते हैं। आपके लाइफ में खुशियों की कमी है, पैसों की कमी है, पैसा मिसिंग है, खुशियाँ मिसिंग है, गाइडेंस मिसिंग है। किसी अच्छे गुरु की तलाश में आप रहोगे तो ये बहुत हद तक आपके प्रॉब्लम सॉल्व हो सकते हैं, क्योंकि आप खुद होकर उस चीज़ की तरफ नहीं बढ़ पा रहे हो, तो आपको कोई <clears throat> सिखाने वाला चाहिए, आपको कोई गाइड करने वाला चाहिए जो आपको बार-बार ये बताए कि तुम्हें लाइफ में क्या करना है, तुम्हें तुम क्या करो कि उस तक पहुँच सकते हो। रास्ता दिखाने वाला आपको चाहिए। और एक जो जस्टिस चाहिए ना आपको, मे बी वो किसी भी एरिया में हो सकता है लाइफ के, कहीं तो आपके साथ अन्याय हुआ है। और आप में से कुछ लोग ऐसे जो अपनी पर्सनालिटी को अच्छा नहीं मानते हो, आपको ऐसा लगता है कि आप में वो अट्रैक्शन नहीं है, आप में वो एक आकर्षण नहीं है कि सामने वाला आपसे अट्रैक्ट हो। हाँ, ज़रूरत है आपको अपनी पर्सनालिटी के ऊपर काम करने की, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं कि आप खूबसूरत नहीं हो। और ये जो जस्टिस है, ऐसा क्या हुआ है कि आपको लगता है कि आपके साथ अन्याय हुआ है? हम्म देखो, बहुत ज़्यादा इमोशनल लॉस हुआ है ऐसा भी मुझे लग रहा है। सबसे पहले मैं बता दूं तो आपके लाइफ में हैप्पीनेस की मिसिंग है। आप खुश रहा करो तो खुशियाँ आपकी तरफ अट्रैक्ट होगी। खुद ही खुश नहीं रहते हो, अगर आप खुद ही हमेशा मुंह लटकाए बैठे हो, अपने चेहरे पर मुस्कान लाओ, ये मुस्कुराहट की मिसिंग है। हमेशा सैड रहते हो, कभी-कभी तो रोते भी हो, ठीक है। जो दुख है, जो विचार आपके मन में आते हैं, ठीक है, सही भी है। आपको खुद की feelings दबा के नहीं रखनी है। आप रोना आता है तो रो, लेकिन हैप्पीनेस भी तो चाहिए ना, चेहरे पर मुस्कान भी तो चाहिए। कहाँ खो गई है आपकी मुस्कुराहट? अपने आप को खुश रखने की कोशिश करो, अपने आप को पॉजिटिव रखने की कोशिश करो। देखो, आपको ऐसा लगता है कि आपको हर तरफ रिजेक्शन ही मिलेगा, अपने आप के ऊपर विश्वास नहीं करते हो, ठीक है। और कुछ लोग यहाँ पर ऐसा है कि relationship में धोखा खाए हो, अन्याय हुआ है आपके ऊपर, किसी ने पहले आपको बड़े प्यार से अपने जाल में फंसाया और फिर रिजेक्ट कर दिया, ऐसे भी लोग मुझे यहाँ पर कुछ दिखाई दे रहे हैं। या कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कहीं भी जाते हो तो आपको लगता है कि लोग आपको सिलेक्ट करेंगे ही नहीं, लोग आपको रिजेक्ट कर देंगे। खुद के अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होगा तो फिर कैसे आगे बढ़ोगे आप? आप कहीं भी जाओगे तो पहले ऐसा विचार अगर आप करोगे कि आप सिलेक्ट नहीं होंगे तो आप जाओगे ही नहीं वहाँ पर। तो सबसे पहले तो आपको ये थॉट्स रखने हैं कि आप सिलेक्ट होंगे। कहीं भी जाओ, आप इंटरव्यू के लिए जाओ, कहीं भी जाओ, आपको सिलेक्ट करना ही होगा। इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस आपके अंदर होना चाहिए, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना चाहिए, कॉन्फिडेंस होना चाहिए, ठीक है। तो ये बात है। हमेशा मुंह लटकाए रहते हो, सैड रहते हो, ये नहीं चलेगा। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो दूसरों की बातों में आते हो, किसी एडिक्शन में फंस गए हो, फाइनेंशियल इश्यू है आपके लाइफ में और उसकी वजह से आप बहुत परेशान रहते हो। मे बी आपको ऐसा लगता है कि पैसा नहीं आएगा आपके पास, आपको पैसों की ज़रूरत है, लेकिन आपने ऐसा माइंडसेट बना दिया कि पैसे नहीं आएंगे आपके पास, नहीं आएगा पैसा आएगा। अपना माइंडसेट चेंज करने की ज़रूरत है। ये जो रातों की नींद आपकी उड़ गई है ना, अगर पॉजिटिव सोचोगे, अगर पॉजिटिव सोच के साथ रहोगे तो ये सारे प्रॉब्लम दूर होने वाले हैं, ठीक है। विश्वास की कमी, विश्वास की कमी है। देखो, या तो आप खुद से ही झूठ बोल रहे हो, ठीक है, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आप कर सकते हो लेकिन खुद को ही झूठ बोल रहे हो कि तुम नहीं कर सकते हो, खुद के ऊपर ही विश्वास नहीं है। सबसे पहले तो आप खुद के ऊपर विश्वास करना सीखो। यहाँ पर मुझे ट्रस्ट मिसिंग लग रहा है आपके लाइफ में। आप ना खुद के ऊपर विश्वास कर पाते हो ना दूसरों के ऊपर। मे बी अगर आप किसी रिलेशन में भी पास्ट में गए थे तो आपने उस इंसान के ऊपर कभी विश्वास नहीं किया।
आप किसी के ऊपर भी विश्वास नहीं करते, मतलब सामने वाला इंसान कभी-कभी आपके भलाई की बातें करता है, वो आपको गाइड करने की कोशिश करता है, लेकिन आप हो कि उस इंसान के ऊपर विश्वास ही नहीं कर पाते। तो पहले तो आपको ये जानने की कोशिश करनी चाहिए कि कौन आपके लाइफ में अच्छा है और कौन बुरा। और फिर जब आप जानने लगोगे कि हाँ ये मेरा वेलविशर है, ये मुझे कभी गलत नहीं बता सकता कुछ भी, तो फिर उनके ऊपर विश्वास करना चालू करो। उनके ऊपर विश्वास करना होगा आपको। तो ये जो आपको लगता है कि सब लोग झूठ बोलते हैं, हाँ मैं ये नहीं कहती कि दुनिया में लोग ख़राब नहीं, हाँ दुनिया में बहुत लोग ख़राब हैं, लेकिन आपके आसपास कुछ अच्छे लोग भी हैं जो आपके वेलविशर हैं, जो आपका भला चाहते हैं, तो उनके ऊपर आपको विश्वास करना ही होगा। सबसे बड़ी कमी यहाँ पर जो कुछ है, तो आप इमोशनली सेटिस्फाइड नहीं हो, आप अपने ही मन में बहुत दुखी हो, न जाने किस बात के बारे में रात दिन सोचते रहते हो, लेकिन बहुत दुखी मुझे आप दिखाई दे रहे हो। अंदर से जब हैप्पीनेस आएगा तो लाइफ में कुछ इंटरेस्टिंग आपको करने को मन करेगा, ठीक है। आप अंदर से खुश हो जाओ। खुद को बैलेंस करने की आवश्यकता है जो आप नहीं कर पा रहे हो। राशि कौन सी कौन सी है? लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनी है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न है, एरीज, लियो, सैजिटेरियस है। मुझे ऐसा लगता है कि आप निगेटिव ही सोच रहे हो, हर चीज़ को निगेटिव ही देख रहे हो। तो ये जो आपका नज़रिया है, ये सबसे पहले आपको चेंज करने की आवश्यकता है, पॉजिटिवली चीज़ों को देखने की आवश्यकता है। और यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी जिनको लगता है कि पैसा कमाना बहुत मुश्किल है, भाई बहुत मुश्किल है। तो ये जो सोच है ना आपके निगेटिव, इसको चेंज करो। पैसा कमाना इतना भी मुश्किल नहीं है, आप अपनी सोच चेंज करो, ठीक है। ये सब कुछ मिसिंग लग रहा है मुझे। ईगो, ईगो में आकर कुछ चीज़ें ठीक नहीं हो सकती। आप जो कुछ आप चाहते हो उसको मैनिफेस्ट करने की कोशिश करो। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे, जैसे कि मैंने बोला था कि अपनी पर्सनालिटी को लेकर आप बहुत ज़्यादा चिंतित हो, ठीक है। आप जैसे भी हो बहुत खूबसूरत हो, ये विश्वास रखो, आप जैसे भी हो बहुत खूबसूरत हो। प्यार का इंतज़ार कर रहे हो ना, देखो आने वाले वक्त में कोई आपको अपने दिल की बात बोल सकता है, शादी की बात कर सकता है, आपको कहीं से कमिटमेंट मिल सकता है, ठीक है। पुरानी बातों को छोड़ छाड़ कर लाइफ में आगे बढ़ने की आवश्यकता है आपको। पुरानी बातों को दिल में, जहन में आपको नहीं रखना है। जो अगर कोई पास्ट है, बुरा पास्ट है, तो उसमें से निकलो, बाहर निकलो। विजन, मुझे ऐसा भी लगता है कि आप ट्रांसफॉर्मेशन से डरते हो। जो आपके लाइफ में चेंजेस आ रहे हैं ना, वो आपके भले के लिए हो रहा है सब कुछ। मे बी आप में से कुछ लोग हैं, कुछ कुछ अच्छा भी हो रहा है तो आपको डर लग रहा है, कुछ नया अगर हो रहा है आपके लाइफ में तो आपको डर लग रहा है कि अब आगे क्या होगा क्या नहीं होगा। जो भी चीज़ें हैं आपको वाइजली उसको समझने की ज़रूरत है।
The source of all. आप सबसे पहले तो अपने अंदर स्पिरिचुअल ग्रोथ लाने की कोशिश करो, ठीक है। आप जितना ज़्यादा स्पिरिचुअली ग्रो करोगे उतना ही ज़्यादा आप अपने लाइफ में भी ग्रो करोगे। आप स्पिरिचुअल हो, ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल भी स्पिरिचुअल नहीं हो, लेकिन अब आपको और ज़्यादा स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़ने की आवश्यकता है। जितना ज़्यादा आप स्पिरिचुअल बनोगे उतनी ही ज़्यादा आपको हेल्प होगी हैप्पीनेस अपने लाइफ में लाने के लिए, ठीक है। आप बहुत प्योर हार्ट हो, बहुत ज़्यादा। सबसे पहले तो आपको ना सेटिस्फैक्शन नहीं है, खुशियाँ नहीं है आपके लाइफ में, ठीक है। आप बहुत प्योर हार्ट हो लेकिन खुशियों की कमी है, सेटिस्फैक्शन नहीं है। दूसरे लोग क्या कहते हैं आपके बारे में, इससे आपको बहुत फ़र्क पड़ता है, ठीक है। अगर कोई गलत लोग आपके आसपास है और आपके बारे में कुछ गलत बातें करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है उन लोगों की बातों से। तो सबसे पहले तो लोग आपके बारे में क्या बोलते हैं ये आपको नहीं सोचना है, बिल्कुल भी नहीं सोचना है। लोगों का क्या है, लोग तो कहते ही रहेंगे। क्या आप सारी ज़िंदगी उनके ही बारे में सोचते रहोगे तो फिर खुद के बारे में कब सोचोगे, लाइफ में आगे बढ़ने के बारे में कब सोचोगे? लोग क्या कहेंगे वो लोगों के ऊपर छोड़ दो, आपको उसके बारे में सोचने की आवश्यकता नहीं है और ना ही आपको डिप्रेस होने की आवश्यकता है, ना नाराज़ होने की आवश्यकता है। लोग उनका काम करेंगे, आपको अपना काम करना है आगे बढ़ने का। वो उनका काम कर रहे हैं, वो अपना karma भुगतेंगे। ये जो भी गलत कर्म कर रहे हैं वो आपके बारे में गलत कह के वो अपना karma फेस करेंगे, आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है। नो, मे बी आप हर चीज़ के लिए नो बोलते हो, मे बी आपको ऐसा कभी भी जो भी कुछ भी आप सोचते हो तो आपको ऐसा लगता है कि ये काम नहीं होगा, नहीं नहीं नहीं, ये जो नहीं नहीं के रट लगा के बैठे हो ना, इसको चेंज करो। टेक एक्शन, जो भी करना चाहते हो उसके लिए एक्शन लेने का वक्त आया है। और ये जो निगेटिव सोच है अपने अंदर, निकाल दो इसको। अपॉर्चुनिटी आपके लाइफ में ज़रूर आएंगी, बस उस अपॉर्चुनिटी को आपको कैच करना है, ठीक है। बहुत आगे जाने वाले हो, अपॉर्चुनिटी भी मिलेगी आपको उसके लिए। नो नीड टू वरी, चिंता करने की आवश्यकता ही नहीं है। क्यों कर रहे हो चिंता, नहीं करनी है। इस ओवर थिंकिंग से आपको बचना होगा। It's up to you, जो भी होगा बस ये आपके ऊपर है। आप कितना निगेटिव सोचते हो, आप क्या कुछ करते हो, ये सब आपके ऊपर है।
यहाँ पर है शिक्षा। जीवन एक पाठशाला है, शिक्षा ग्रहण कीजिए और ऊंची उड़ान भरिए। दूसरा है तीन मंत्र। अच्छी सोच रखिए, अच्छे शब्दों का उपयोग कीजिए और अच्छे कार्य कीजिए। आज नहीं तो कल यही सब आपके जीवन में लौट आएंगे। यहाँ पर दुखों का सामना कीजिए। दुख का अनुभव किसी विशेष परिस्थिति के कारण नहीं है, वरन उस परिस्थिति को अस्वीकार करने से है, उसका सामना कीजिए। डर जाते हो, जब भी दुख आते तो आप दुखों से भागने लगते हो। जब तक उस दुख का सामना नहीं करोगे तो कैसे होगा? जितना ज़्यादा दुख से भागोगे दुख उतना ही पीछा करता रहेगा। मेडिटेट एंड कंटेम्पलेट। सबसे पहले तो मेडिटेशन स्टार्ट कर दो। Okay, look at the bigger picture. बड़ा सोचो, छोटी छोटी चीज़ों में अटक के नहीं रहना है आपको। बड़ा देखो, बड़ा सोचो। आप बहुत आगे जाने वाले हो गाइस। आपकी सोच बड़ी होनी चाहिए, आपका नज़रिया बदलने की ज़रूरत है आपको। डोंट लेट, बिल्कुल भी आपको अहंकार नहीं करना है। अपने ईगो में आकर खुद का ही नुकसान आपको नहीं करना है। ओके, अहंकार में आओगे तो खुद का ही नुकसान होगा। Your commitment is being tested. आपको आपकी परीक्षाएं ली जा रही हैं। अगर आपके लाइफ में अभी कुछ ठीक नहीं चल रहा है तो भगवान आपकी परीक्षाएं ले रहे हैं कि आप कितना कुछ सहन कर सकते हो, आप अपने आप को ग्रो करने के लिए क्या-क्या कर सकते हो। आपकी परीक्षाएं ली जा रही हैं और आपको उसमें पास होना है। ओके, तो यही थी आपकी रीडिंग। अगर आपके साथ रेजोनेट करता है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।